आज हम Microtek E M four one six zero plus automatic AC stabiliser का टू इयर्स यूज़र एक्सपीरियंस के बारे में बात करेंगे। ये जो स्टेबलाइज़र है, ये मैं मेरे एसी के साथ पिछले दो साल से यूज़ कर रहा हूँ। ये 2018 में ख़रीदा गया है और अभी 2020 चल रहा है। मतलब कि पिछले दो साल से मैं इसे अपने एसी के साथ यूज़ कर रहा हूँ और एक ही सेंटेंस में बोले तो आज तक मुझे इसमें कोई भी प्रॉब्लम नज़र नहीं आया। वैसे तो एक एसी स्टेबलाइज़र पूरा साल नहीं चलता है, सिर्फ जब समर का वक्त आता है तभी चलता है। पर मेरे घर में ये जो एसी स्टेबलाइज़र है, इसे मैं साल में करीब करीब पाँच महीना यूज़ करता हूँ। सिर्फ विंटर को छोड़ के मुझे ये एसी की ज़रूरत पड़ती है और अगर एसी की ज़रूरत पड़ती है तो ये स्टेबलाइज़र भी चलता है। समर के वक्त ये जो स्टेबलाइज़र है, ये दिन में करीब 12 घंटा चलता है, 8 से 12 घंटा दिन में करीब चलता है। विंटर में ये बिल्कुल ही नहीं चलता है और रेनी सीज़न में अगर जिस दिन थोड़ा सा गर्मी लग रही हो उस दिन ये चलता है, मतलब कि रेनी सीज़न में भी कभी-कभी ये चल जाता है। तो वैसे एवरेज में हम देखें तो ये स्टेबलाइज़र साल में करीब करीब पाँच महीना मेरा चलता है। ये जो स्टेबलाइज़र है इसका बॉडी लोहे से बनाया हुआ है और इसमें इनफ वेंटिलेशन का सिस्टम किया हुआ है। इसमें एक फ़ैन का प्रोविज़न भी है, पर इसमें कोई फ़ैन लगा हुआ नहीं है। सिर्फ यहाँ पे फ़ैन का जो वेंटिलेटर है वही लगाया गया है। इसके सामने एक सेगमेंट डिस्प्ले दिया गया है जिसमें कि आप आउटपुट वोल्टेज को देख सकते हैं। इसका मॉडल नंबर जो है E M four one six zero plus, इससे ही पता चलता है ये stabiliser 160 वोल्ट ए सी से भी स्टेप अप करके 230 वोल्ट ए सी आउटपुट दे सकता है। अगर 160 के नीचे आपका इनपुट वोल्टेज चला जाएगा तो ये ऑटोमेटिकली आउटपुट को कट ऑफ कर देगा। पर 160 तक भी अगर आपका वोल्टेज इनपुट घट जाए तो भी ये उसे स्टेप अप करके 230 वोल्टेज जनरेट कर सकता है। लास्ट टू इयर्स यूज़ करते हुए मैंने कभी भी इसमें कोई ओवर हीटिंग या वाइब्रेशन या कोई नॉइज़, कोई वाइब्रेटिंग नॉइज़ कुछ भी नोटिस नहीं किया है। जहाँ पे बैठ के मैं रिकॉर्डिंग करता हूँ, जहाँ पे बैठ के मैं वीडियो शूट करता हूँ, ये स्टेबलाइज़र वहीं पे रखा है, सामने ही रखा है एसी के साथ। तो कभी भी मुझे कोई भी नॉइज़ इससे नहीं सुनने को मिला, कोई भी वोल्टेज का इशू मुझे इससे नहीं मिला। इसमें एक खास सिस्टम है कि स्विच ऑन करते ही ये तुरंत आउटपुट नहीं देता है। इसमें एक 10 सेकंड्स का डिले सर्किट लगा है, जिससे कि जब आप इसे स्विच ऑन करें तो ये 10 सेकंड्स ले सिस्टम को स्टेबलाइज करने के लिए, वोल्टेज को स्टेबलाइज करने के लिए और स्टेप अप करने के लिए। उसके बाद ही, मतलब कि 10 सेकेंड्स डिले लेने के बाद ही ये stabilised and stepped up voltage को आउटपुट करता है। इससे ये सुविधा मिलता है कि अगर किसी भी वक्त पावर कट हो जाए और उसके बाद अचानक से पावर आ जाए तो पावर सर्ज का खतरा नहीं रहता है और अचानक से आपके एसी में पावर सप्लाई नहीं घुसता है। ये स्टेबलाइजर पावर को होल्ड करता है 10 सेकंड्स के लिए और जब पावर स्टेबलाइज हो जाता है तभी ये एसी की तरफ आउटपुट देता है। इसका जो वायरिंग डिटेल है ये मेरे पिछले दो वीडियोस में डिटेल में डिस्क्राइब किया हुआ है, आप ज़रूर वो दो वीडियोस सर्च करके मेरे चैनल में देख सकते हैं। मेरे पिछले दो साल का जो एक्सपीरियंस रहा है इस Microtek E M four one six zero plus A C automatic stabiliser के साथ, वो बहुत ही बेहतरीन रहा है और आज तक मुझे इन दो सालों में कोई भी प्रॉब्लम, कोई भी दिक्कत इसके साथ महसूस नहीं हुआ। ये एक बहुत ही बेहतरीन क्वालिटी का प्रोडक्ट है Microtek के तरफ से। तो अगर आप एक भरोसेमंद एसी स्टेबलाइजर खरीदना चाहते हैं तो Microtek का E M four one six zero plus automatic AC voltage stabiliser आपका फर्स्ट चॉइस हो सकता है। तो अभी के लिए बस इतना ही। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक देखते रहिए let's talk with Chandan. नमस्कार।